जब जाके चलमें आप सभी का स्वाग आता है आज हम बनाएं कड़ी पकोड़े तो चलिए हम जानते हैं कि पकोड़े बनाने के लिए हमें किन-किन चीजों की ज़रुरत होगी एक कटोड़ी तेल, एक कटोड़ी बेशन, एक चोथाई चमच धन्या पौड़ा, आधा चमच लशन पेस्ट, एक चुटकी सोड़ा, खाने वाला सोड़ा, आधा चमच हल्दी पौड़ा, आधा चमच लाल मिर्च पौड़ा, लमक स्वाधन तो चलिए अब हम जान लेते हैं कड़ी बनाने के लिए हमें किन-किन जिनोगी जरूत होगी, बेशन, आधा कटोड़ी, एक कटोड़ी दही, खटा दही, कड़ी बनाने के लिए हमें खटा दही चाहिए, एक मिडियम साइज का प्याज जिसे हमने बारी काट लिया है, आधा चमच हल्दी पौड़ा, आधा लाल मिर्च, एक टेज़ पत्ता, आधा चम्मच लहसंद पेस्ट, आधा चम्मच जीरा, नमक स्वादम अचा, तो चरिए हम पकड़े का पेस्ट तियार कर लेते हैं, बेशन डालेंगे, लहसन डाल देंगे, धन्या पाउडर डाल देंगे, हल्दी पाउडर डाल देंगे, ल तुरह तुरह पाने डाल कर इसे हूं मिला लेंगे अच्छी तरह मिक्स कर लेगी पर लिए सोडा भी डाल देते हैं इसे हम पत्लाद नहीं करें थोरा गार्धाई ही रखेंगे पकोरे के लिए जो हम पेष्ट बना रहा हैं उस पेष्ट में गांच नहीं रहना चाहिए अब देख सकते हैं पकोरे का पेष्ट तेयार है इसे हम पांच मिनट के लिए ढकट के छोर देंगे अब देख सकते हैं पत्ला नहीं है गारा है तो चलिए इसे हम पांच मिनट के छोड़ देते हैं पांच मिनट हो चुका है इसका अब धकन हम हटाएंगे तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं पकोरे तो चलिए सबसे पहले हम गया सौन करेंगे कराही चराएंगे कराही को हम गर्म होने लेंगे कराही हमारा गर्म हो चुका है तो चलिए इसमें सबसे तेल डालेंगे दीं वह मैचां वेरा तेल अच्छी तरह तरह से गर्म होने देंगे तरह हम पार मकणी लेगे आहात में थ्टरा पानी लगा एंगे सब्सक्षान कि एखवाई से अच्छी तरह से फिर में या दूरल हो चुका है एथ मैं अच्छी तरह से प्रमिला देंगे इसे हम पकोड़े टेल में डाल दिया जाएंगे देखिए सभी पकोड़े हमने तेल में डाल दिया रहा है जब देल हमाना गर्म हो जाची तरह से तो गैस हम मीडियम कर देंगे अब तब हम इसमें पकोड़े डालेंगे अब हम पकोड़े को पलड़ देंगे दोनों तरफ से अची तरह से हम सेख लेंगे पकोड़े को मेडियम कर पकोड़े से केंगे जिससे क्या होगा कि आपके पकोड़े अंदर से कच्छा नहीं रहेगा यद यब है विद्ट इससमेंगा दोर पंडा कर दोड़े नहीं जे में ऊहे एक आतरोंगे डियेख mı ड्मदल पकोड़े नहीं से छखर मवल गलड़े नहीं जाया होगा है कि आए ओका नहीं को को करे कोंबरां कर लेंगे इसे निकाल लेंगे पकोड़े ब्राउन हो चुके हैं अब इसे में निकाल लेंगे तो चलिए अब सभी पकोड़े में निकाल लेते हैं अब गैस हम बंद कर देगे पकोड़े हमारे बंद चुके हैं तो चलिए अब हम कढ़ी बना लेते हैं तो चलिए एक बर्तन लेंगे बर्तन में हम कढ़ी का गोल तयार करेंगे बेशन डालेंगे बेशन को अच्छी तरह से थुरा थुरा पानी डाल गड़के गोल बना लेंगे ताकि इसमें थुरा भी गांठ नहीं रहें अब हाँ बद्टे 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 लग अब हो जा हो चृट ऊँट हो तो अब हो तो च जा हो एड हो चालियादा अचे पैसनों अच्ट लाओ समीन इसमें हम पानी डालेंगे, एक गिलास पानी आओ डालेंगे, दो गिलास पानी होगे, इसमें हम तीन गिलास पानी डालेंगे, दो गिलास पानी होगे, इसमें हम तीन गिलास पानी डालेंगे, दो गिलास पानी होगे, दो गिलास पानी होगे, दो गिलास पानी होगे, दो गि तो इसमें हम नमक डाल देंगे स्वाध्यनु से तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं कराई में हम पाथ चमाच तिल डालें तो कराई में हम पाथ चमाच तिल डालेंगे तिल बहुन तुरा गर्भ होने देंगे एक कटोड़ी लेंगे अब इसमें हम दही डालेंगे और इसे हम दही को अच्छी तरह से हम तोर लेंगे मिला लेंगे कड़ी में डालने के लिए अच्छी तरह से हम इसे मिला लेंगे दही को तूर लेंगे अब चाहे तो मिक्सी में भी मिला सकते हैं ऐसे भी मिला सकते हैं कर दो देखिए हमारा मिल चुका है तब चलते हैं के इसकी और तो चलिए तेल हमारा करूं हो चुका है दालेंगे तेजपता अब डालेंगे हम दो लाल मिर्च और जीरा घृट गृट नहरा हो ने लिए व्रस नहरा हो चुका है तब इसमें हम डालेंगे प्याज फ्याज तो हमारी को छापक करनेगे कि यह पूर्ड ही रखा है कि यह अगर शॉप हो चुका है तो इसके हम डालेंगे लासन पर इसे भी हम फरक भूल लेंगे इसके कच्छापान हडा देंगे लासन पर इसे लासन डाल करके हम एक मिनिट भूल लेंगे शुरार हम डालेंगे देशन दोल अब इसे हम चलाते रहें अब शॉड़ेंगे नहीं चुरेंगे तो लीचे से ब्यासन पकड़ लेगा अब इसमें हम डाल देए भूलंगे फल्दी पाउडर और इसे हम चलाते रहेंगे इसे हमें लागातार चलाते रहें उबाल आने तक इसे हम चलाएंगे तो अब इसमें उबाल दही जो हमने मिला करके रखा तो डाल देंगे कड़ी हमारा ज्यादा गाधा हो चुका है तो इसमें क्या करेंगें आदा गिलास पानी भारेट कर देंगे यह ठंदा होने पर और गाधा हो जाएगा अब इसमें हम डाल देंगे पकोड़े अब इसमें उबाल आने देंगे उसके बाद हम इसे उतार लेंगे तो अब कड़ी में उबाल आ चुका है अब हम गैस बंद कर देंगे तो चलिए अब हमारे कड़ी पकोड़े बनकर तयार है अगर आपको यह रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद झारे कि अब है हमारे कर देंगेन बंद करेंगे तोचाई सब्सक्राइब कर देंगे।